नमस्कार दोस्तों, एक ट्वीट आया है, आप उसको गौर से देख सकते हैं। लिखा हुआ है, साल के अंत तक बिहार के सभी विद्यालय प्राथमिक से प्लस टू में होंगे नियमित प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षक। ये एकदम लेटेस्ट न्यूज़ है, क्योंकि बहुत सारे भ्रामक न्यूज़ यूट्यूब पर फैल रहे हैं। तो देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि पुराने नियमित कैडर के शिक्षकों को राज्य के सभी मध्य विद्यालयों में बतौर एचएम पोस्टिंग की तैयारी। प्राइमरी डायरेक्टर ने सभी डीईओ से मांगी है नियमित शिक्षकों की रिपोर्ट की पदस्थापना की विवरणी। आपने देखा होगा कि बहुत सारे यूट्यूब पर ऐसे ऐसे न्यूज़ फैलाए जाते हैं कि इतने हेडमास्टर की बहाली हो रही है, इतने जो है सो बीओ की बहाली निकल रही है। तो जो भी बातें होती है सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ पाने के लिए, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। जो ऑथेंटिक न्यूज़ हो वही लोगों के बीच जानी चाहिए। फिर देखिए आगे लिखा हुआ है, हाई स्कूल के सभी नियमित शिक्षक को राज्य के राजकीय कृत राजकीय एवं परियोजना बालिका उच्च विद्यालयों में बतौर प्रधानाध्यापक पोस्टिंग की तैयारी। चूँकि पूरे बिहार में बहुत कम ऐसे शिक्षक बचे हैं जो नियमित हैं, उन सारे शिक्षकों को बतौर प्रधानाध्यापक प्रमोशन की तैयारी चल रही है। कुछ समय पहले आपने देखा होगा लगभग पूरे बिहार में लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ जो वेतनमान वाले शिक्षक थे उनको प्रधानाध्यापक की प्रमोशन दिया गया। अब जो रेस्ट बचे हुए शिक्षक हैं, उन जो नियमित शिक्षक हैं उनको भी प्रधानाध्यापक बना करके राजकीय कृत राजकीय परियोजना विद्यालयों में प्रधानाध्यापक बनाया जाएगा। फिर कह रहा है, माध्यमिक डायरेक्टर ने सभी जिलों से मांगी है सूची। इसके अतिरिक्त बीपीएससी द्वारा सीधी भर्ती के माध्यम से सभी प्राथमिक विद्यालय में और उच्च जो उत्क्रमित उच्च विद्यालय है उसमें प्रधानाध्यापक की पोस्टिंग की प्रक्रिया चल रही है। जो आपको पता है कि इस महीने के बाद अक्टूबर में निश्चित रूप से यह रिजल्ट आएगा और इस इस साल के अंत तक सारे विद्यालयों में पोस्टिंग हो जाएगी। कहने का मतलब जितने भी स्कूल हैं, चाहे वो प्राइमरी हैं, चाहे मिडिल हैं, चाहे हाई स्कूल हैं, प्लस टू हैं, सभी विद्यालयों में प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षक की बहाली होगी और सारे शिक्षक जो है सो सारे विद्यालय, किसी को कोई भी विद्यालय प्रभारी के भरोसे जो है सो नहीं रहेगा। तो ये एक बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ है जिसको कि आप निश्चित रूप से समझे, जाने और भ्रामक न्यूज़ से बचे और ऑथेंटिक न्यूज़ पर ध्यान दें। तो इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ। लगभग लगभग जो ऑथेंटिक न्यूज़ है वो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर डालते रहता हूँ। तो यदि आपको लग रहा है इसमें सच्चाई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अक्सर इस तरह का वीडियो मैं डालते रहता हूँ। साथ में स्कूल से संबंधित, विद्यार्थियों से संबंधित, शिक्षा के संबंधित भी वीडियो मैं डालते रहता हूँ।